तो नमस्कार दोस्तों, Mr tony tech YouTube channel में आपका स्वागत है। इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आप sbi में कोई भी इंश्योरेंस करवाए होंगे या कहीं भी खाता खुलवाए होंगे, खाता ओपन करवाए होंगे, वहां पे आपका 1500 का इंश्योरेंस कर दिया गया होगा, उसको किस तरह से वापस लाना है, उसको किस तरह से कैंसिल करना है और उसका जो भी refund आपका मिल जाएगा, आपके बैंक अकाउंट में वापस आ जाता है पैसा। तो मैं भी कहीं पे खाता ओपन करवाया था तो वहाँ पे मेरा फालतू में यहाँ पे इंश्योरेंस कर दिया था। इसका ज़्यादा कोई ज़रूरत नहीं होता है अपने लाइफ में और वो अपने फ़ायदे के लिए आपका इंश्योरेंस हज़ार रुपये का कर देता है। तो इसको किस तरह से कैंसिल करना है और किस तरह से वापस लाना है, इस वीडियो में आपको डिटेल्स में बताने वाला हूँ। आपको वीडियो को ध्यान से देखना है और अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नहीं हो तो प्लीज़ करो चैनल को सब्सक्राइब। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो ध्यान से देखो इस वीडियो को किस तरह से आपको वापस लाना है इंश्योरेंस वाला पैसा। कोई भी इंश्योरेंस वाला है आप इसको कैंसिल करके अपना refund ले सकते हो। तो सबसे पहले मैं यहाँ से वापस हो जाता हूँ। आपको करना क्या होगा ध्यान से देखो। सबसे पहले आपको प्ले स्टोर पर चले जाना है और ध्यान से देखो yono SBI आपको सर्च कर लेना है। योनो यहाँ पे सर्च कर लेना है। तो जैसे yono SBI search करोगे यहाँ से आपको इंस्टॉल कर लेना है इसको। इसको इंस्टॉल करने के बाद ध्यान से देखो इसको क्या करना है, इसको ओपन कर लेना है। इसमें अगर आप अभी तक इसमें ओपन करने के लिए इसमें लॉगिन होना होता है। अगर आप अभी तक लॉगिन नहीं हुए होंगे तो आप बैंक जाके करवा सकते हैं, इसको लॉगिन करवा सकते हैं। तो बैंक जैसे आप जाओगे, बैंक में जाने के बाद वो आपका ये इजीली लॉगिन कर देगा, या आप यूट्यूब पे ढेर सारे ऐसे वीडियो है जिसको देख के आप इसको लॉगिन कर सकते हैं। आपको इसको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद ध्यान से देखो किस तरह से ये इंश्योरेंस को कैंसिल करना है और किस तरह से पैसा वापस आता है। अगर आप अभी तक नहीं करवाए हो तो पहले ये वीडियो देख लो, फिर आप ईजिली करवा पाओगे। तो यहाँ पर इस तरह का इंटरफेस आ जाता है। अब यहाँ पर हम इंश्योरेंस वाले सेक्शन पर क्लिक करते हैं। तो इंश्योरेंस वाले सेक्शन पर हम जैसे ही क्लिक करते हैं, मेरे सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाता है। तो अब हम आपको करना क्या है, यहाँ पे ध्यान से देखो। तो मैं यहाँ पे जो भी मेरा यहाँ पे इंश्योरेंस था वन थाउजेंड का था, एक हज़ार का था, और जो मेरा रिन्यूअल डेट है वो चार अक्टूबर 2024 में एक्सपायर हो जाएगा। तो इसको हम सबसे पहले तो यहाँ पे क्या करना है आपको ध्यान से देखो। तो यहाँ पे व्यू डिटेल्स वाले सेक्शन पे क्लिक कर देना आपको। जैसे व्यू डिटेल्स वाले सेक्शन पे क्लिक करते हो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आता है। अगर आप इसको कैंसिल करना चाहते हो तो आपके सामने कैंसिल वाला ऑप्शन दिख जाता है और अपडेट पॉलिसी, तो आपको कैंसिल करना है। और जो कुछ भी यहाँ पे आपके सामने इसका डिटेल्स होगा वो सारा समरी टाइप में इस तरह से आपके सामने आ जाता है। अब कैंसिल वाले सेक्शन पर आप जैसे ही क्लिक करते हैं आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाता है। यहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है, ध्यान से देखना। तो यहाँ पे जब भी आप इसको इंश्योरेंस को कैंसिल करते हैं तो हंड्रेड परसेंट आपका यहाँ पे पैसा वापस नहीं होता है। ध्यान से देखो, अगर आप एक महीने के अंदर इसको कैंसिल कर देते हो तो सेवेंटी फाइव परसेंट आपका यहाँ पे refund मिल जाएगा। अगर आप तीन महीने बाद करते हो तो फिफ्टी परसेंट मिल जाएगा। अगर आपका एक हज़ार का होगा तो पाँच सौ रुपये refund मिल जाएगा। अगर आप छः महीने के बाद करते हो, छः महीने के अंदर कर लेते हो तो यहाँ पे पच्चीस परसेंट मिलने वाला है। और छः महीने के बाद अगर आप करते हो तो यहाँ पे आपका जीरो, मतलब कुछ भी नहीं मिलेगा।
तो ये आप अच्छे से समझ लिए होंगे। तो आपको जल्दी जल्दी करना क्या है, ध्यान से देखो। तो इस तीनों के बीच में छः महीने के अंदर में आपको अगर refund लेना है तो आप इजीली इसको कैंसिल कर सकते हो। अब कैंसिल पॉलिसी वाले सेक्शन पे क्लिक करना है। इससे पहले आपको ये जो सेलेक्ट है पॉलिसी नॉट रिक्वायर्ड, यही सेलेक्ट रहने देना है। यहाँ पे कैंसिल पॉलिसी वाले सेक्शन पे क्लिक करना है। तो मैं पहले से यहाँ पे कैंसिल कर चुका हूँ। यहाँ पे देख सकते हो you can not cancel policy as cancel request has already been. मैं पहले से यहाँ से ऑलरेडी कर चुका हूँ इसको कैंसिल, तो मैं बार बार इसको नहीं कर सकता। तो इस तरह से आप जैसे ही कैंसिल वाले सेक्शन पे क्लिक करोगे फिर आपके सामने तो फिर आपके सामने इस तरह का ओटीपी वाला ऑप्शन आएगा। आपके जो भी रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर होंगे उस पर ओटीपी आएंगे, आपको ओटीपी वेरिफिकेशन कर देना है और आपका यहाँ पे कैंसिल के लिए लग जाएगा। दो से तीन दिन में आपका जो भी पैसा होगा वो refund हो जाएगा। सबसे पहले आपके अकाउंट में एक रुपये क्रेडिट किए जाएंगे। जैसे ही क्रेडिट हो जाता है तो आपका जो भी पैसा है वापस हो जाएगा और जितना भी आपका पैसा refund होता है आपका पैसा वापस हो जाएगा। तो जैसे ही आप यहाँ पे कैंसिल पॉलिसी करोगे, कैंसिल कर दोगे इसको, Insurance cancel करोगे, तो आपके मेल पे या मोबाइल नंबर पे इस तरह का ईमेल आ जाता है कि आप यहाँ पे 24 घंटे वेट कर लो, आपका जो भी है ये अप्रूव हो जाएगा। उसके बाद आपका जो भी पैसा है वापस आ जाएगा। तो I hope कि आप समझ गए होंगे। अगर आपको फिर भी कोई प्रॉब्लम आती है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ, मैं वहाँ पे ज़रूर रिप्लाई करूँगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।